नमस्कार, मैं शिल्पी sanskriti ias के यूट्यूब चैनल में आप सबका फिर से एक बार स्वागत करती हूं। और आज के अपने इस वीडियो में हम एक और योजना आपके लिए लेकर आए हैं। आइए उससे संबंधित पहले पीटी के प्रश्न को देख लेते हैं। svamitva yojana के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपके कथन कुछ इस प्रकार हैं। इसके अंतर्गत नागरिकों को रिकॉर्ड ऑफ राइट्स देने के लिए संपत्ति कार्ड का वितरण किया जाएगा। इसके तहत ग्रामीण एवं शहरी नागरिक अपनी भू संपत्ति का वित्तीय संपत्ति के रूप में प्रयोग कर सकेंगे। इसका क्रियान्वयन 2030 तक चरणबद्ध तरीके से किया जाएगा। उपयुक्त कथनों में से कौन से कथन सही नहीं है? केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन, एक दो और तीन। तो इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा? अपनी योजना को समझना होगा। तो चलिए सबसे पहले आज की अपनी योजना को समझ लेते हैं। प्रधानमंत्री svamitva yojana, इसका मंत्रालय है पंचायती राज मंत्रालय। यदि उद्देश्यों की बात की जाए तो ग्रामीण भारत के लोगों को उनकी संपत्ति का मालिकाना हक दिलाना और उन्हें आर्थिक रूप से सशक्त बनाना है। ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को रिकॉर्ड ऑफ राइट्स देने के लिए संपत्ति कार्ड का वितरण। इसकी प्रमुख विशेषताएं कुछ इस प्रकार हैं, जैसे देश के सभी गांवों में ड्रोन की मदद से हर संपत्ति की मैपिंग की जाएगी। इसका क्रियान्वयन चार वर्षों में चरणबद्ध ढंग से किया जाएगा। चार वर्षों यानी कि 2020 से 2024 तक। ड्रोन प्रौद्योगिकी के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में आवासीय क्षेत्रों का सीमांकन करना। संभावित लाभ में यदि हम देखें तो ग्रामीण नागरिकों द्वारा अपनी भू संपत्ति के वित्तीय संपत्ति के रूप में उपयोग संभव है। जमीन से संबंधित कानूनी विवादों को कम करने में सहायक। प्रत्येक आवासीय संपत्ति की पैमाइश पर मालिकाना हक सुनिश्चित किया जा सकेगा। तो आइए इस योजना को हमने देख लिया है, अब समझते हैं जो प्रश्न हमने डिस्कस किया था उसका उत्तर क्या होगा। तो आपके आज के पीटी के प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी कि केवल दो और तीन। आइए अब हम समझते हैं कि मुख्य परीक्षा में इसका उपयोग कैसे किया जा सकता है। जीएस पेपर टू में ई शासन के अंतर्गत उदाहरण या सरकारी प्रयास के रूप में, जीएस पेपर थ्री में भूमि सुधार से संबंधित प्रश्नों में सरकारी कदम के रूप में। तो निरंतर हमारे चैनल पर इसी तरह बने रहें। धन्यवाद।